Hello friends, welcome back to the channel. मैं हूं आशीष और स्वागत है आपका अपने इस यूट्यूब चैनल में। चलिए देखते हैं आज के इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि किस तरीके से ltp calculator से आज ट्रेड हुआ और ltp calculator से chart of accuracy two point zero को देखकर किस तरीके से हम लोग ट्रेड कर सकते हैं। तो आज के इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि L T P calculator chart of accuracy two point zero को देखकर किस तरीके से ट्रेड किया जाता है। तो मैंने आपके लिए यहाँ पर निफ्टी का chart of accuracy two point zero का सारे ही स्ट्राइक प्राइस लगा दिए, four fifty, five hundred, five fifty और सिक्स हंड्रेड के ये सारे ही चार्ट है, ठीक है। तो यहाँ पर आज इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि किस तरीके से हम लोग chart of accuracy two point zero से कहाँ पर ट्रेड ले सकते थे, ठीक है। तो ट्रेड किस तरीके से लेना है ये आज के वीडियो में हम देखेंगे। तो यहाँ पर मॉर्निंग में ही हम लोग जब लाइव में जुड़े थे यूट्यूब लाइव पर, अगर आप लाइव में नहीं जुड़ते तो लाइव में आप मेरे साथ जुड़ सकते हो। इसके लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन के ऊपर आपको प्रेस करना पड़ेगा, तो आप लोग चैनल में मुझसे मॉर्निंग लाइव में जुड़ सकते हो। तो आपको यहाँ पर दिख रहा होगा कि निफ्टी फर्स्टली हमने निफ्टी में पुट के साइड में ट्रेड किया था, ठीक है। मॉर्निंग में ही हम लोगों ने क्या किया था, निफ्टी में पुट के साइड में यहाँ पर ट्रेड किया था। ये मैंने दिखाया था आप लोगों को। यहाँ अगर ये सपोर्ट ब्रेक होता है, ये सपोर्ट, ठीक है, यहाँ पर निफ्टी को एक सपोर्ट था, अगर ये सपोर्ट ब्रेक होता है तो आप लोगों को पुट की साइड में एक ट्रेड मिलेगा। यहाँ पर एंट्री मिला और ये हम लोग यहाँ से लेकर ये टारगेट तक हम इसको लेकर आए। और <clears throat> उसके बाद में हम लोगों ने देखा कि निफ्टी गिरना बंद कर चुका था, मतलब साइडवेज हो चुका था। निफ्टी में ये मूवमेंट आना स्टार्ट हुआ साइडवेज मार्केट में। तो मैं आपको जाने के टाइम पे भी बता के गया था कि ये एंट्री लेवल आपकी ऊपर के साइड में होगी और स्टॉप लॉस आपका इसके नीचे यहाँ पर आपका स्टॉप लॉस होगा और टारगेट आपका इस लेवल तक होगा। तो ये हम लोग टारगेट देकर मैं लाइव बंद कर चुका था। तो आपको उससे भी ज़्यादा बड़ा टारगेट निफ्टी में मिला होगा अगर किसी ने कॉल बाय किया होगा। तो मैंने आज क्या ट्रेड किया ये आज मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ कि मैंने आज क्या ट्रेड किया। मैंने आज रिलायंस में ट्रेड लिया था। ये मेरा अकाउंट है, इसको मैं एक बार आपके लिए रिफ्रेश कर देता हूँ। तो ये अभी रिफ्रेश हो रहा है। तो ये रिलायंस का मैंने ट्रेड लिया था। रिलायंस में मैंने ट्वेंटी फोर हंड्रेड सिक्सटी का पुट बेचा था और ट्वेंटी फाइव हंड्रेड सिक्सटी का कॉल सेल किया था, ठीक है। यहाँ पे आप लोगों को दिख रहा होगा कॉल और पुट मैंने सेल किया था। तो यहाँ पर मुझे अराउंड अराउंड ये हेजिंग जितना, मतलब थाउजेंड रुपीज़ का प्रॉफिट आप लोगों को दिख रहा होगा। और ये उसके अगेंस्ट में मैंने फ्यूचर बाय किया था। तो इस फ्यूचर को सिक्योर करने के लिए मैंने अगर रिलायंस साइडवेज हो जाता है तो ये मेरे जो out of the money call और पुट जो थे वो डीके हो जाते और वहाँ पर मुझे फिर प्रॉफिट हो जाता, ठीक है। पर रिलायंस अभी ट्रेंडिंग हो गया तो एक ही लॉट में मुझे आठ हज़ार का प्रॉफिट हो गया और टोटल मिला के नौ हज़ार चार सौ का यहाँ पर आप लोगों को प्रॉफिट दिख रहा होगा। तो ये ट्रेड कैसे किया मैंने तो हम लोग जान लेते हैं कि अभी यहाँ पर रिलायंस में किस तरीके से ट्रेड किया, ठीक है। रिलायंस में मैंने chart of accuracy one point zero के अकॉर्डिंगली ट्रेड लिया था, ठीक है। और मैंने जाते टाइम भी बोला था कि इसमें अगर रिलायंस ऊपर जाएगा तो ये निफ्टी को भी ऊपर लेकर जाएगा। तो आप लोगों को यहाँ पर क्लियरली दिख रहा होगा कि ट्वेंटी फाइव हंड्रेड पच्चीस सौ के लेवल पर हमें जो है सपोर्ट यहाँ पर दिख रहा दिख रहा था। उस टाइम पे पच्चीस सौ का सपोर्ट था, लेकिन जो रिलायंस था वो अपने सपोर्ट को ब्रेक करके नीचे ट्रेड कर रहा था, ठीक है। अपने पच्चीस सौ के सपोर्ट को ब्रेक करके नीचे की तरफ ट्रेड कर रहा था। पच्चीस सौ का हम लोग अगर सपोर्ट देखें तो ये पच्चीस सौ का सपोर्ट है, ये इसको ब्रेक करके बहुत नीचे ट्रेड कर रहा था। लगभग दो हज़ार चार सौ अस्सी के पास इसको सपोर्ट मिला। अब ये सपोर्ट किस तरीके से देखेंगे हम लोग, chart of accuracy one point zero का सिनारियो है, ठीक है। ये रेजिस्टेंस सिक्स हंड्रेड पर यहाँ पर बना हुआ है और ये सपोर्ट जो है वो ट्वेंटी फाइव हंड्रेड पर सपोर्ट बना हुआ है। तो इसके ऊपर हम लोग एक्सटेंशन ऑफ सपोर्ट से उसको बाय करते हैं। तो एक्सटेंशन ऑफ सपोर्ट को जानने के लिए हम लोगों को इस ब्लू कलर के बॉक्स में क्लिक करना होता है। ये एक्सटेंशन ऑफ सपोर्ट यहाँ पर निकल कर आया जो कि चौबीस सौ छियासी का निकल कर आ रहा है, ठीक है, twenty four hundred eighty six का। अगर आप लोग देखो इसको तो रिलायंस कहाँ पर आकर रुका है, आप लोग अगर देखो बयासी तक नीचे गिरा है। एक्सटेंशन ऑफ सपोर्ट यहाँ पर था, थोड़ा सा ये नीचे जाकर वापस से ऊपर आने लगा, तब मैंने अपना सेटअप यहाँ पर लगाया। मेरा सेटअप जानने के लिए आप लोग मुझसे जुड़ सकते हो, मैं पूरा सेटअप आप लोगों को बताऊंगा। और कम्युनिटी बैचेस भी आने वाले टाइम में शुरू होने वाले हैं, तो कम्युनिटी बैच को ज्वाइन करने के लिए आप इस नंबर पर WhatsApp मैसेज कर सकते हो। पेमेंट के लिए भी यही नंबर है, गूगल पे फ़ोनपे से आप ले सकते हो। उसका पच्चीस सौ रुपये फीस रहेगा, मंथली बैचेस है वो सितंबर से एक सितंबर से स्टार्ट हो गए, ठीक है। तो ये सारी इस टेक्निक मैं वहाँ पर सिखाने वाला हूँ। तो यहाँ पर आ, मेरा जो सेटअप है उसके अकॉर्डिंगली आप लोग अगर देखो ये सेटअप मेरा एक्टिवेट हुआ तो ये मूविंग एवरेज के ऊपर ये क्लोजिंग करना स्टार्ट कर दिया। ऑब्वियसली मेरा स्टॉप लॉस इसके नीचे रहेगा। इस कैंडल पर्टिकुलर कैंडल में मेरी लिमिट ऑर्डर जो है वो बानवे पर एग्जीक्यूट हुआ। अगर मैं दिखाऊँ आपको ऑर्डर बुक में जाकर तो यहाँ पर बानवे में मेरा लिमिट ऑर्डर जो है वो रिलायंस को बाय करने एक लॉट फ्यूचर में चौबीस सौ बयानवे पे मेरा ऑर्डर एग्जीक्यूट हुआ, ठीक है। तो ये रिलायंस में मेरा फ्यूचर में एक पोजीशन बन चुका था लेवल पर, और स्टॉप लॉस मैंने यहाँ पर लगाकर उसमें कॉल और पुट दोनों को सेल करके छोड़ दिया था। तो ये लास्ट में मैंने प्रॉफिट इस कैंडल के अराउंड यहाँ पर बुक किया, तो ये एक्सटेंशन ऑफ सपोर्ट से ये ट्रेड मिला था, ठीक है। एक्सटेंशन ऑफ सपोर्ट से ये ट्रेड मिला था और एग्जैक्टली यहीं पर मेरा बाइंग हुआ था। छियासी पचासी के लेवल पर जब स्पॉट था तब फ्यूचर में मैंने बाय किया था। मैं फ्यूचर का भी आप लोगों को दिखा देता हूँ एक बार फ्यूचर कहाँ पर बाय किया था मैंने। तो इस तरीके से ये ट्रेडिंग आ, मतलब कर किया जाता है। Chart of accuracy one point zero और टू पॉइंट ज़ीरो से समवेयर यहाँ पर कुछ तो मेरा ऑर्डर पंच हुआ होगा और स्टॉप लॉस मेरा इसके नीचे का स्टॉप लॉस मैंने डिसाइड किया था और ये उस वहाँ पर कभी आया ही नहीं, ये ऊपर ही चला गया। इस सेटअप का भी वीडियो मैंने बना कर रखा है, वो भी आप जाकर चेक कर सकते हो। तो इस तरीके से आप लोगों को फिर निफ्टी में और banknifty में भी ट्रेड मिलेगा। निफ्टी में ट्रेड करना है आप लोगों को तो फाइव हंड्रेड के ऊपर अगर आप क्लिक करोगे तो four seventy four seventy four का आप लोगों को एक्सटेंशन ऑफ सपोर्ट मिला और एक्सटेंशन ऑफ सपोर्ट जो था वो फोर सेवेंटी फोर को मतलब यहाँ पर आपको एक्सटेंशन ऑफ सपोर्ट निकला था। यहाँ से ये मैंने बोला था एंट्री कहाँ पर बनेगी, यहाँ पर अगर इसके ऊपर लाइन के ऊपर ये जाता है तो नीचे का स्टॉप लॉस डालकर आप एंट्री कर सकते हो और टारगेट यहाँ तक का होगा, क्योंकि टारगेट से भी डबल का प्रॉफिट निफ्टी ने आज दे दिया। banknifty में भी सेम एनालिसिस था। banknifty में भी अगर आप देखो, banknifty में भी एक लाइन दिया हुआ था, ये ग्रीन कलर का लाइन था, इसके ऊपर आपको banknifty को बाय करना था और नीचे का स्टॉप लॉस आप लोग डालकर बैठ सकते थे, तो आपको मोर देन that उसमें भी टारगेट हिट हुआ लगभग, ठीक है। तो इस तरीके से आप लोगों को देखना है कि ltp calculator में रेजिस्टेंस, एक्सटेंशन ऑफ रेजिस्टेंस और एक्सटेंशन ऑफ सपोर्ट कहाँ पर बन रहा है, वहाँ पर आप लोग ट्रेड ले सकते हो। ये चार्ट ऑफ वन पॉइंट ज़ीरो के अकॉर्डिंगली ट्रेड बना था आज का। तो आ, इस वीडियो में मैंने रिलायंस में किस तरीके से ट्रेड करना है वो बताया। आने वाले स्टॉक्स जो है वो आप लोग सपोर्ट और रेजिस्टेंस यहाँ से ही देख सकते हैं। आप लोगों को सपोर्ट और रेजिस्टेंस होम बटन पे जाना है, सपोर्ट और रेजिस्टेंस वाले जो स्टॉक है उनका लिस्ट आ जाएगा। प्रॉपर ट्रेडिंग में आपको बता रहा हूँ। ये जो सपोर्ट वाले स्टॉक्स है इनमें आप बाइंग करके चल सकते हो और ये जो रेजिस्टेंस पर जो स्टॉक है इनमें आप सेलिंग कर सकते हो। अभी आयशर मोटर बहुत अच्छा स्टॉक है जो कि रेजिस्टेंस पर हमें दिखाई दे रहा है। तो आयशर मोटर पर अगर क्लिक करेंगे तो एक क्लिक के अंदर आपका ये ऑप्शन चेन आयशर मोटर का है जो वो, वो ऑन हो जाएगा। यहाँ पर आपको देखने से ही पता चलेगा कि सपोर्ट कहाँ पर है। थर्टी थ्री हंड्रेड पर यहाँ पर सपोर्ट दिखाई दे रहा है और जो रेजिस्टेंस है वो थर्टी फोर हंड्रेड पर यहाँ पर हमें रेजिस्टेंस दिखाई दे रहा है। आज सारे ही स्टॉक लास्ट में ऊपर गए और आयशर मोटर को हम लोग यहाँ पर देख लेते हैं। आयशर मोटर आयशर मोटर में यहाँ पर लगा लेता हूँ। आयशर मोटर का चार्ट हमारे सामने ही आ जाएगा और यहाँ पर जो है वो स्टॉक एग्जैक्टली थर्टी फोर hundred के ऊपर ही खड़ा है, ठीक है। यहाँ पर ही हमें रेजिस्टेंस है। रेजिस्टेंस कैसे निकाला, आयशर मोटर का ये चार्ट ऑप्शन चेन ओपन किया। आप लोगों को ये ब्लू कलर का यहाँ पर बॉक्स दिख रहा होगा। ये बॉक्स किस स्ट्राइक प्राइस पर है, थर्टी फोर हंड्रेड की स्ट्राइक प्राइस पर ये बॉक्स हमें दिखाई दे रहा है। तो थर्टी फोर हंड्रेड क्या हो गया, हमारा रेजिस्टेंस हो गया। इसके एक्सटेंशन को निकालने के लिए हम लोग क्या करेंगे, इस पर इसके ऊपर क्लिक करेंगे और एक्सटेंशन ऑफ रेजिस्टेंस हमारा thirty four hundred forty four पर आ जाएगा। तो thirty four hundred forty four पर आप लोगों को एक इमेजिनरी लाइन जो है वो यहाँ पर आएगी थर्टी फोर हंड्रेड पर, ठीक है। ये एक इमेजिनरी रेजिस्टेंस की यहाँ पर आएगी और thirty four hundred forty four forty four का यहाँ पर आपको एक्सटेंशन ऑफ रेजिस्टेंस, ये सेकंड इमेजिनरी लाइन, ये थोड़ा मैं हटा देता हूँ, सेकंड इमेजिनरी लाइन यहाँ पर आएगी। तो अगर आपको ये यहाँ से अगर फोर्टी फोर के लेवल पर अगर मिलता है इस लेवल पर, तो यहाँ से आप लोग इसको सेल कर सकते हो, ये आपको नीचे की डायरेक्शन में जाता हुआ दिखेगा, ठीक है। पर क्योंकि इसमें रेजिस्टेंस जो है वो वीक टुवर्ड्स टॉप है, कहाँ तक वीक टुवर्ड्स टॉप है, थर्टी फाइव हंड्रेड पर वीक टुवर्ड्स टॉप है, ठीक है, थर्टी फाइव हंड्रेड पर वीक टुवर्ड्स टॉप है। और इसमें जो सपोर्ट है वो वीक टुवर्ड्स बॉटम दिखाई दे रहा है। तो चार्ट ऑफ अकॉर्डिंग हमें अगर सपोर्ट वीक टुवर्ड्स बॉटम दिखाई दे और रेजिस्टेंस वीक टुवर्ड्स टॉप दिखाई दे तो कोई ट्रेड लेना मतलब नहीं लेना बेहतर होगा। यहाँ पर यहाँ पर कोई ट्रेड नहीं बनता जब तक ये रेजिस्टेंस स्ट्रांग नहीं होता। रेजिस्टेंस अगर ये स्ट्रांग हो जाएगा तो आयशर मोटर में हंड्रेड एंड वन परसेंट यहाँ से एक सेलिंग आ सकती है। तो ये यहाँ पर सेलिंग के लिए ये स्टॉक इस तरीके से सपोर्ट और रेजिस्टेंस के बॉक्स में से हम लोगों ने निकाला। उसी तरीके से आप लोग रेजिस्टेंस सपोर्ट का भी निकाल सकते हैं, ठीक है। सपोर्ट अगर हमें निकालना है अभी तो हम लोग कौन सा स्टॉक निकालेंगे, एशियन पेंट बहुत अच्छा है ट्रेड करने के लिए। एशियन पेंट का आप लोगों को सपोर्ट कहाँ पर दिख रहा है, ये हमें यहाँ पर सपोर्ट दिखाई दे रहा है। हमें सपोर्ट किस तरीके का दिखाई दे रहा है, सपोर्ट स्ट्रॉन्ग दिखाई दे रहा है। ओपन इंटरेस्ट वॉल्यूम सभी का जो है सपोर्ट यहाँ पर स्ट्रॉन्ग दिखाई दे रहा है। और वैसे भी एशियन पेंट बुलिश में, तो इसका एक्सटेंशन क्या आएगा, eighty five thirty two eighty five के लेवल पर अगर ये हमें मिलता है तो हम लोग इसमें क्या करेंगे, बाइंग यहाँ पर कर सकते हैं। अभी के लिए ये स्टॉक जो है वो अपने सपोर्ट थर्टी थ्री लेवल की सपोर्ट पर आकर ये जा चुका है। यहाँ पर आप लोग देखो देखोगे तो मैंने यहाँ पर इसमें अलर्ट भी लगा कर रखा है, थर्टी थ्री के आसपास अगर ये आया, पर आज टच नहीं किया अलर्ट को, नहीं तो ये अलर्ट मिलता तो मैं इसमें भी बाइंग करता और ये मूवमेंट कैप्चर करने के लिए मिल जाता। तो ये जब भी नीचे आएगा एशियन पेंट, ये जब भी नीचे आएगा आप लोगों को बाइंग करने के लिए है। और इसका जो टारगेट है वो किस तरीके से डिसाइड करना है वो भी आपको बता देता हूँ। यहाँ पर जो है रेजिस्टेंस हमें दिखाई दे रहा है कौन सी स्ट्राइक प्राइस पर, थर्टी फोर हंड्रेड की स्ट्राइक प्राइस पर। तो यहाँ आप थर्टी थ्री हंड्रेड की स्ट्राइक प्राइस पर बाय करके इसको थर्टी फोर हंड्रेड की स्ट्राइक प्राइस तक हंड्रेड पॉइंट का मूवमेंट यहाँ पर कैप्चर कर सकते हो। अगर ये ब्रेक करता है थर्टी थ्री हंड्रेड की लेवल तो ये एटी फाइव के वहाँ तक नीचे तक आ सकता है। तो यहाँ पर अगर हम एक्सटेंशन ऑफ सपोर्ट की बात करें तो एक्सटेंशन ऑफ सपोर्ट हमें कहाँ पर लगाना चाहिए, चौरासी के आसपास हमें एक्सटेंशन ऑफ सपोर्ट लगाना चाहिए। तो ये थर्टी टू एटी पर मैं एक्सटेंशन ऑफ सपोर्ट आप लोगों के लिए ड्रॉ करके यहाँ पर दे रहा हूँ, तो आप लोग अपने चार्ट में इसे लगा सकते हो। तो इसे हम ई ओ एस का नाम देंगे, एक्सटेंशन ऑफ सपोर्ट का नाम देंगे। तो आप लोग इसको लगा कर रखना, ये जब भी नीचे आएगा तो ये बाइंग के लिए आप लोग इसको सोच सकते हो, बाइंग के लिए देख सकते हो। तो आयशर एशियन पेंट बहुत अच्छा एक स्टॉक है, एक स्टॉक मैंने आपको निकाल कर दिया, आयशर मोटर और एशियन पेंट। और इसका जो टारगेट होगा वो भी हम लोग अभी सेट कर लेते हैं, थर्टी फोर हंड्रेड, तीन हज़ार चार सौ का टारगेट यहाँ तक का हम लोगों का टारगेट हो जाना चाहिए। तो यहाँ पर मैं लिख देता हूँ टारगेट, ठीक है, टारगेट हम लोगों ने यहाँ पर लिख दिया है। तो अभी ये लेवल आप अपने यहाँ पर ड्रॉ कर सकते हो अपने चार्ट में और इसको अलर्ट लगा कर रख सकते हो, ठीक है। तो ये आपको टारगेट मिलता है या स्टॉप लॉस मिलता है। स्टॉप लॉस कहाँ पर लगेगा, जो स्विंग लो होता है, ठीक है। ये अगर इस तरीके से अगर नीचे आया आपको यहाँ पर मिला और कोई स्विंग इस तरीके से बना रहा है ऊपर की तरफ, तो आप लोगों का यहाँ पर बाय करके आप का स्टॉप लॉस लगा सकते हो। दस से बीस रुपये के आसपास का स्टॉप लॉस रहेगा। हंड्रेड रुपीज़ के प्रॉफिट के सामने दस रुपये बीस रुपये का स्टॉप लॉस कुछ नहीं पता, तो आप लोग इसमें स्टॉप लॉस लगाकर एशियन पेंट को बाय कर सकते हो। तो आज दो स्टॉक दिए, रिलायंस का ट्रेड जा चुका है ऊपर बहुत, रिलायंस में मैंने ट्रेड किया था। इसी तरीके से मैं आपको बता रहा हूँ इन दो स्टॉक्स में आयशर मोटर और एशियन पेंट में आप लोग ट्रेड ढूंढ सकते हो। मॉर्निंग में हम लोग निफ्टी और banknifty का एनालिसिस करके उसमें ट्रेड करते हैं, तो मॉर्निंग लाइव में आप लोग ज़रूर मुझसे जुड़िएगा। तो उसके लिए आपको चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन के ऊपर प्रेस करना पड़ेगा, तो मॉर्निंग में आपको मेरी नोटिफिकेशन मिल जाएगी। और जिसको कोर्स अभी बाय करना है, ये सब कुछ मैं इन डिटेल में वहाँ पर सिखाता हूँ, तो जिसको भी कोर्स का डिटेल जानना है वो यहाँ पर इस नंबर पर WhatsApp पेमेंट कर सकता है, ठीक है, गूगल पे फ़ोन पे पर पेमेंट कर सकता है। तो आपको उसकी डिटेल मैं इस नंबर पर दे दूंगा। I hope ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल में नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन के ऊपर प्रेस कर देना ताकि ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियोस आपको मिलते रहे। चलिए मैं मिलता हूँ आपको अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।